हेलो बच्चों तो कैसे हो आप लोग? I hope सभी लोग ठीक होंगे। तो आज हम जो ब्रोंकोग्राफी उसके कोई कुछ पॉइंट्स रह गए थे तो उनके बारे में स्टडी करेंगे। फर्स्ट आता है प्रीलिमिनरी फिल्म। प्रीलिमिनरी फिल्म कौन कौन सी होती है, इसके अंदर कौन सी ली जाती है? चेस्ट पीए ली जाती है और लेटरल ली जाती है, ठीक है। इसमें टेक्निक की बात करेंगे कि किस टाइप, कैसे टेक्निक यूज़ करते हैं। तो फर्स्ट आता after local anaesthesia spray into the pharynx and larynx, a polythene catheter is introduced through nostril into the trachea. इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले जो लोकल एनेस्थेसिया होता है होता है उसको स्प्रे करते हैं किसमें, फेरिंग्स और लैरिंग्स के अंदर। उसके बाद में जो पॉलीथीन कैथेटर होता है उसको इंट्रोड्यूस किया जाता है नोस्ट्रिल के नोस्ट्रिल के थ्रू ट्रेकिया के अंदर। फिर contrast media is introduce through direct puncture of cricothyroid membrane. उसके बाद में जो कॉन्ट्रास्ट मीडिया होता है उसको इंट्रोड्यूस करते हैं किसके through, direct lumbar puncture, lumbar puncture of cricothyroid membrane into the major, major bronchus of the lobe using bronchoscopic technique. इसमें क्या करते हैं कि जो ब्रोंकोस्कोपिक टेक्निक है उसका यूज़ किया जाता है और उसका यूज़ करके जो कॉन्ट्रास्ट मीडिया है उसको किस में इंट्रोड्यूस किया जाता है, through direct puncture of cricothyroid membrane. जो कैरिकोथायरॉयड मेम्ब्रेन होता है उसको डायरेक्ट पंक्चर करते हैं और फिर मेजर ब्रोंकस लोब का जो मेजर ब्रोंकस होता है उसमें डायरेक्ट इंजेक्ट किया जाता है। टेक्निक कौन सी यूज़ करते हैं, ब्रोंकोस्कोपिक टेक्निक यूज़ की जाती है। Contrast media medium is instilled under fluoroscopy control. और जो कॉन्ट्रास्ट मीडिया होता है वो जैसे इंजेक्ट करते हैं वो किसके कंट्रोल में किया जाता है, फ्लोरोस्कोपी के कंट्रोल में इंजेक्ट किया जाता है। इसमें जो फिल्म ली जाती है वो एक तो ली जाती है राइट साइड, राइट साइड से चेस्ट पीए और राइट लेटरल। उसके बाद में लेफ्ट साइड से ली जाती है वो चेस्ट पीए और लेफ्ट लेटरल। फिर 45 डिग्री राइट पोस्टीरियर ऑब्लिक और 45 डिग्री लेफ्ट पोस्टीरियर ऑब्लिक, ठीक है। आफ्टर केयर की बात करेंगे तो coughing and chest physiotherapy advice, कि कफिंग करने के लिए बोलेंगे और जो चेस्ट फिजियोथेरेपी है वो करवाने के लिए एडवाइस करेंगे। Nil orally till the effect of anaesthesia passes off, और माउथ से कुछ भी खाने के लिए मना कर देंगे जब तक जो एनेस्थेसिया का इफेक्ट है वो चला न जाए। कॉम्प्लिकेशंस की बात करेंगे तो इसमें वोमिटिंग हो सकती है, नोजिया हो सकता है और माइनर हेडेक हो सकता है। Thank you और लाइक शेयर सब्सक्राइब, और आपको कुछ भी नए टॉपिक पे चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में जो कमेंट है वो करना। Okay, bye bye, take care.